नमस्कार and I welcome you all to World Affairs. मैं हूं prashant dhawan. Now भारत का जो g20 समिट है 2023 का, ये ट्रूली हिस्टोरिक रहा है। मुझे लगता नहीं है कि किसी भी g20 समिट में इतनी पॉजिटिव डेवलपमेंट्स हुई है, दुनिया को इकट्ठा लाने की कोशिश की गई है, जितना एक पॉजिटिव इंपैक्ट हमको India के g20 समिट में दिखा। एक छोटी सी क्लिप है हाल ही में सामने आई, जहां पर मोदी जी सारे g20 लीडर्स को राजघाट में लेके आ रहे हैं। मैं चाहता हूं ये जो क्लिप है ये आप मेरे साथ मिलकर देखें। नाउ यहाँ पर आप देख पाओगे सारे वर्ल्ड लीडर्स रिस्पेक्टफुली चल रहे हैं दिल्ली की ज़मीन पर। ये राजघाट में है इस वक्त। राजघाट में आपको पता होगा मेमोरियल है father of the nation Mahatma Gandhi ji का। सभी वर्ल्ड लीडर्स यहाँ पे आपको दिख जाएंगे। एर्दोआन, जापान के Kishida, Emmanuel Macron, G20 के सारे जो लीडर्स हैं एक्सेप्ट व्लादिमीर पुतिन और शी जिनपिंग। वैसे पुतिन यहाँ पे थोड़े से अजीब ही लगते हैं, मतलब you know उनकी पर्सनालिटी के हिसाब से थोड़ा सा और लगता है। बट बाइडन को सबसे आगे रखा गया, ऑब्वियसली पीछे रखते थोड़ा एक डर लगता है कि कहीं और ना चले जाए, बट बाइडन आप देखोगे सबसे आगे। और यहाँ पे सारे जो वर्ल्ड लीडर्स हैं अपनी जगह लेते हैं। अभी यहाँ पे आप देख पाओगे this is a beautiful sight. मुझे लगता नहीं है कि India के अलावा कोई भी और कंट्री ये कर सकता है। ना सिर्फ g20 के लीडर्स, जो अफ्रीकन यूनियन के जो लीडर्स हैं उनको भी यहाँ पे इनवाइट किया गया। यहाँ पे आप देख पाओगे एर्दोआन, मैक्रों, सारे वर्ल्ड लीडर्स आपको दिख जाएंगे। और दो मिनट के लिए यहाँ पर प्रेयर करी गई and it is a very very beautiful sight. तो India ने देखिए पूरी दुनिया को ना यूनाइट करने की कोशिश करी है इस g20 समिट में। अब यहाँ पे आप एक क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ठीक है राजघाट की जो इमेजेस हैं, जो वीडियोस हैं, बहुत अच्छा लगा देखकर, मगर इसके अलावा कुछ कंक्रीट प्लान निकल के क्या आया है मैं आपको बता दूं। जो बाइडन ने खुद इसकी अनाउंसमेंट करी है, पीएम मोदी ने भी इसके बारे में मेंशन किया है कि एक India Middle East Europe corridor बनाया जाएगा, जो मेरे हिसाब से सबसे बड़ा economic corridor होगा, जो दो बड़े महाद्वीपों को, एशिया और यूरोप को कनेक्ट कर देगा इकोनॉमिकली। यहाँ पे आप देख पाओगे व्हाइट हाउस ने भी इसके बारे में ये नोटिफिकेशन जारी करी है कि जो एमओयू है, memorandum of understanding on the principle of an India Middle East Europe economic corridor, ये साइन हो चुका है। इन सब कंट्रीज ने अपनी तरफ से कमिटमेंट दे दी है। USA, India, Saudi Arabia, United Arab Emirates, France, Germany, Italy, European Union के जो बाकी देश हैं, सबने इस बात पर सहमति कर ली है कि एक कॉरिडोर बनाएंगे जो शुरू होगा India से। अगर मैं आपको मैप पे दिखाऊं, ये कॉरिडोर शुरू होगा India से। India को शिपिंग लेन के साथ हम कनेक्ट कर देंगे यूनाइटेड अरब एमिरेट्स से। उसके बाद यूएई, सऊदी अरेबिया और ऑल टुगेदर इसराइल तक बनेगी एक रेलवे लाइन। और उसके बाद फिर से शिपिंग लेन से इसराइल का जो हाइफा पोर्ट है उसको कनेक्ट किया जाएगा ग्रीस के साथ, और उसके बाद एक्स्ट्रा फ्लाइट ट्रेन से यूरोप के बाकी देशों को जोड़ दिया जाएगा। तो टेक्निकली आपको इन द फ्यूचर अगर कुछ सामान भेजना है, कुछ इंपोर्ट करना है, एक्सपोर्ट करना है यूरोप से लेकर India तक, ये आप बहुत ज़रा आराम से कर पाओगे। ये आई मीन यहाँ पे आप आर्ग्यूमेंट दे सकते हो कि India और रशिया ने मिलकर, इवन ईरान ने मिलकर जो नॉर्थ साउथ कॉरिडोर का जो प्लान बना रखा है कि जी India की जो शिपमेंट है ये जाएगी ईरान में, ईरान से जाएगी ये शिप अर्मेनिया में, फिर यहाँ पर रशिया पहुंचेगी, फिर रशिया से यूरोप जाएगी। देखिए ये जो प्लान है ना थोड़ा सा मुश्किल है। आई मीन रशिया से ट्रेड करना है अगर तो ये प्लान बहुत अच्छा है, मगर रशिया से यूरोप का जो ओवरऑल ट्रेड कनेक्ट है ये बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका है। यूरोपियन कंट्रीज रशिया के साथ ट्रेड ही नहीं कर रही, तो नॉर्थ साउथ कॉरिडोर ना इकोनॉमिकली India के लिए इतना अट्रैक्टिव है नहीं। रशिया आप कह लीजिए India को पूरे यूरोप का एक्सेस नहीं दे पाएगा। तो इसलिए यूएस बैक्ड जो ये प्लान है कि India, Middle East और यूरोप को करते हैं कनेक्ट, ईरान को यहाँ पर बिल्कुल हम अलग कर देंगे, रशिया को यहाँ पे इन्वॉल्व नहीं किया जाएगा। प्राइमरली India यहाँ पर यूएई, सऊदी अरेबिया, इसराइल और यूरोप का यहाँ पर मेन रोल होगा। इसे जो बाइडेन बहुत ज़्यादा प्रमोट कर रहे हैं। और लिटरली मैं देख रहा हूँ कि व्हाइट हाउस ने ना इसका पूरा एक ब्लूप्रिंट कि इससे दोनों कॉन्टिनेंट्स को क्या फ़ायदा होगा, इन्होंने साफ साफ लिखा है कि इससे दो कॉन्टिनेंट्स को हम करीब लेके आएंगे। उसके अलावा it will make it easier to trade, trade करना, एक्सपोर्ट करना, क्लीन एनर्जी, ये सब भी काफ़ी आसान हो जाएगा। याद रखिएगा इवेंचुअली एक प्लान ये भी है कि one sun one earth one grid का, कि मान लीजिए कल को सोलर एनर्जी है ये हमको भेजनी है from Saudi Arabia to India या फिर India टू यूरोप, ये सब भी हो सके, इस, इसके बारे में भी प्रॉपरली मेंशन किया गया है। फिर ये भी मेंशन किया गया कि इंटरनेट केबल्स बिछाई जाएंगी जिससे इंटरनेट कनेक्टिविटी इस पूरे रीजन की बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो पाए। Will make it easier to lay cables that connect communities that secure a stable internet. फिर will unlock sustainable and inclusive economic growth. और सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग बात मुझे ये लगी कि व्हाइट हाउस ने इसके बारे में जो टेक्स्ट किया है रिलीज, उसके एंड में आप अगर देखोगे ना, साफ साफ यूएसए ने सब कंट्रीज को ये कह दिया है साठ दिन का टाइम है। लिटरली आप देख पाओगे the participants intend to meet within the next sixty days. साठ दिन के अंदर अंदर सब कंट्रीज मिलेंगे। अगेन क्योंकि ज़्यादातर क्या होता है, ऐसे समिट्स होते हैं, हाथ मिलाए जाते हैं, एग्रीमेंट साइन होते हैं, फिर लोग कहते हैं दस साल बाद देखेंगे, आराम से हो जाएगा। नहीं, आ, ये जो प्रोजेक्ट है जहाँ पे मैं देख पा रहा हूँ यूएस प्रायोरिटी बेसिस पर इसको अग्रेसिवली आगे प्रमोट कर रहा है और इन्होंने बोल रखा है कि साठ दिन के अंदर अंदर कंट्रीज मिलेंगे, डेवलप करेंगे, कमिट करेंगे कि किस तरीके से इनका एक्शन प्लान काम करेगा। ये जो सब देश है जिनका मेंशन किया गया है, India, US, Saudi Arabia, UAE, France, Germany, Italy, ये कैसे अपने फंड्स एलोकेट करेंगे, कौन क्या बिल्ड करेगा, कौन रेलवे लाइन कहां पर बिछाएगा, किसका क्या कंट्रीब्यूशन होगा, ये सब बातें आने वाले दो महीनों में प्रॉपरली रिजॉल्व कर ली जाएंगी और उसके बाद इस प्रोजेक्ट पर काम भी स्टार्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर आप एक क्वेश्चन मुझसे पूछ सकते हैं, एक बात बताओ कि हम यहाँ पर बात कर रहे हैं एशिया और यूरोप को कनेक्ट करने के बारे में, राइट, फाइन।
मगर यूएसए इसमें इतना इंटरेस्टेड क्यों है? आई मीन ये प्रोजेक्ट जो है ये यूएसए को तो कनेक्ट करता नहीं है। I mean Atlantic ocean बहुत बड़ा है, कोई ब्रिज वगैरह कुछ नहीं है जिससे आप सीधा यूएसए को जोड़ पाओ इससे। तो यूएस इतना ज़रा इसमें इंटरेस्टेड क्यों है? जो बाइडन लीड रोल क्यों प्ले कर रहे हैं? वो क्यों कह रहे हैं कि साठ दिन के अंदर अंदर सब कर लेंगे, अमेरिका भी इन्वेस्ट करेगा, सब कंट्रीज इन्वेस्ट करेंगे? देखिए, यूएस ये मानता है कि ये जो प्रोजेक्ट है ये प्रॉपरली न्यूट्रलाइज कर देगा, डिस्ट्रॉय कर देगा चाइना के बेल्ट एंड रोड प्रोजेक्ट को, जो ऑलरेडी दिशाहीन है, कई कंट्रीज उससे तंग आ चुके हैं, कई कंट्रीज डेप्ट के अंदर फंस चुके हैं। तो जैसे ही ये प्रोजेक्ट बनेगा ना, आप देखोगे बहुत सारे जो आसपास के छोटे देश हैं वो भी इसमें पार्टिसिपेट कर पाएंगे। ऑब्वियसली मैं यहाँ पर यह भी कहूँगा कि जो चाइना का सीपैक है, जो चाइना पाकिस्तान economic corridor है, वो भी इससे कंप्लीटली यूजलेस हो जाएगा। ईरान को डेफिनेटली इससे थोड़ा बहुत झटका लगेगा क्योंकि ईरान की जो इंपॉर्टेंस है India के लिए ये काफ़ी कम हो जाएगी ये प्रोजेक्ट बनने के बाद। तो यूएस पर्सपेक्टिव से आप अगर देखें तो India की डिपेंडेंसी, इंपॉर्टेंस ईरान के लिए ये कम करना, रशिया की जो इंपॉर्टेंस है India के लिए ये कम करना, चाइना का इन्फ्लुएंस जो है रीजन में ये कम करना, they are all major geopolitical goals. तो यूएसए के पर्सपेक्टिव से डेफिनेटली ये अग्रेसिवली इस पूरे प्रोजेक्ट को प्रमोट करना चाहेंगे और ये करेंगे भी। तो आने वाले में जो ये I M E C है, जी हाँ, इसको I M E C कहा जाएगा, आई मैक कह सकते हैं इसको, नहीं सुनने में अजीब लग रहा है, मैं इसको I M E C बोलूंगा for the time being. So जो I M E C project है, इससे रिलेटेड अभी आप देखोगे आने वाले कुछ महीनों में बहुत सारे एग्रीमेंट्स कंट्रीज के बीच में भी साइन होंगे, क्योंकि जो व्हाइट हाउस का नोटिफिकेशन इन्होंने जारी करी है इसमें यह बात भी साफ साफ लिखी हुई है कि जो पार्टिसिपेंट्स हैं, India भी एक पार्टिसिपेंट है जैसे मैंने आपको बताया, जो पार्टिसिपेंट्स हैं ये कमिट करते हैं to work collectively and expeditiously. ये मैं हर बार देख रहा हूँ, मतलब ऑलमोस्ट एक अर्जेंसी है इस प्रोजेक्ट को लेकर के ढीला नहीं पड़ना यहाँ पर, it must be done fast. तो यहाँ पे ये कह रहे हैं the participants जल्दी काम करेंगे, और साथ में ये भी लिखा है कि जो ये दो ट्रांजिट रूट्स हैं, दो ट्रांजिट रूट्स ही हैं, पहले India से मिडल ईस्ट, फिर मिडल ईस्ट से यूरोप, जो ये दो ट्रांजिट रूट्स हैं इनके लिए सारी चीज़ें टेक्निकल डिज़ाइन, फाइनेंसिंग, लीगल भी, क्योंकि कंट्रीज़ के बीच में समझौते भी होंगे कि जी आप क्या अलाउ करते हैं कि हमारा कार्गो बाय रेल आपके देश से जाए फिर इसराइल को कनेक्ट करे, you know ये सारी बातें रिजॉल्व करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो in the future definitely India में कई मिनिस्टर्स आएंगे, मीटिंग्स होगी, जयशंकर साहब हो सकता है कई देशों में जाएं, और बहुत जल्द जो लीगल रिक्वायरमेंट्स हैं इस प्रोजेक्ट की ये कंप्लीट की जाएंगी। और फाइनली यहाँ पे आप सबसे मैं क्वेश्चन पूछूंगा, क्वेश्चन ये है कि इंडियन नेवी आज के समय किस युद्ध अभ्यास में पार्टिसिपेट कर रही है इन इजिप्ट? आज के समय ये काफ़ी न्यूज़ में है, आप बिल्कुल गूगल करोगे इंडियन नेवी इजिप्ट, इसका आंसर आराम से मिल जाएगा। मगर वैसे कोशिश करो कि बिना गूगल किए आप इसका आंसर करें। यह है यहाँ पे आपकी options, operation green star, operation red sea, bright star 23 या फिर अल मिराद एक्सरसाइज। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर। सही आंसर मैं नहीं दूंगा, जो लोग सही आंसर करेंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाए कि सही उत्तर क्या है। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे SSC, upsc, बैंक, आप परचेज कर सकते हैं Unacademy के क्वालिटी कोर्सेज। कमेंट सेक्शन में जाइए, पिन कमेंट में यहाँ पे आपको मिलेंगे link. For example let's say आपको प्रिपेयर करना है upsc के एग्जाम के लिए, तो upsc के लिंक पर यहाँ पर करिए क्लिक और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे Unacademy का upsc कोर्स। बट जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं, don't ever pay these prices. Simply यहाँ पर कोड डालिए PD10 and the prices will start falling and you will be able to save a lot of money. So use the code PD10 and save money. और इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening. May the gods watch over you.